Hello aspirants, I welcome you all at Parcham classes. देखिए, आज के सेशन में हम लोगों को आरबीआई के बाकी बचे हुए मॉनेटरी टूल्स करने हैं। हमने प्रीवियस सेशन में एसएलआर और सीआरआर को समझ लिया था और हम लोग लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी पहले समझ चुके हैं। Special targeted, targeted long term repo, ये सब चीज़ें हम लोग पहले ही समझ चुके हैं। ठीक है, जिसको नहीं पता मेरी प्लेलिस्ट में जाना, इसी चैनल पे parcham classes की ही इकॉनमी की प्लेलिस्ट में जाना, आपको सारी वीडियोस मिल जाएंगी। टॉपिक आपको थंबनेल पे ही दिख जाएगा, तो अंदर ज़्यादा बहुत ज़्यादा आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं होगी। ठीक है, तो आज के सेशन में हमें जो बचे हुए बाकी मॉनेटरी टूल्स हैं उनको डिस्कस करना है। ठीक है, और उनका इन्फ्लेशन पे क्या इफेक्ट है उन सब चीज़ों के बारे में हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। और आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं, parcham classes आप लोगों के लिए SSC जीए का कोर्स लेके आया है, जो S S C tier one tier two के अंदर आप लोगों के काम आएगा और पूरा कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से इसमें पढ़ाया हुआ है। बहुत डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन एवरी टीचर ने की हुई है। हम पूरी टीम ने मिलके इसके अंदर static G K, polity, history, geography, economy सब कुछ कवर करवाया हुआ है। आप में से अगर कोई एस्पिरेंट ऐसा है जो सिर्फ इकोनॉमी का बैच लेना चाहता है तो आप लोगों को ये बैच एनरोल कर लेना है, जिसके अंदर सिर्फ इकोनॉमी पढ़ाई जाएगी, जीरो लेवल से बिल्कुल हाई लेवल तक की। ठीक है, और दोनों ही बैचेस पे अगर आपको दोनों ही कोर्सेज में अगर आप कुछ एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहते हो, दस प्रतिशत का extra off, then use code Payal ten to get ten percent. अब हम आगे बढ़ते हैं कि हमें आज की क्लास में क्या क्या करना है। ठीक है, तो हम लोगों ने क्या देख लिया था, हम क्या पढ़ रहे थे, एक मिनट मुझे दोगे। हम लोग क्या पढ़ रहे थे स्टूडेंट्स, हम लोग आरबीआई के मॉनेटरी टूल्स पढ़ रहे थे। मैंने आपको ये बताया था कि जो मॉनेटरी टूल्स होते हैं वो दो तरीके के होते हैं। जो मॉनेटरी टूल्स होते हैं वो दो तरीके के होते हैं। कौन कौन से दो तरीके के होते हैं हमने जाना था। एक होता है क्वांटिटेटिव टूल, एक होता है क्वालिटेटिव टूल। क्वालिटेटिव टूल हम भविष्य में करेंगे, अभी हम लोगों ने क्वांटिटेटिव टूल शुरू किए हुए हैं जिसके अंदर हम लोग रिजर्व रेशो को पढ़ चुके हैं। ठीक है, अब आज की क्लास में हमारा मकसद क्या है, ओपन मार्केट ऑपरेशन को खत्म करना। लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी वैसे बता चुकी हूँ, थोड़ा सा हल्का हल्का ये भी बताऊंगी, Bank rate करना और MSF करना, ये चार चीजें हमें आज की क्लास में जो है वो पूरी करनी है। ठीक है, तो रिजर्व रेशो में हमने क्या पढ़ा था, सीआरआर और एसएलआर के बारे में पढ़ा था। अब हम पढ़ते हैं आगे ओपन मार्केट ऑपरेशन क्या होता है। बिल्कुल ध्यान से आप लोगों को पहले एक शब्द समझ लेना है जिसको कहते हैं गवर्नमेंट सिक्योरिटी। क्या कहते हैं उसको? Government security. ये गवर्नमेंट सिक्योरिटी क्या होती है? ये गवर्नमेंट सिक्योरिटी हम लोगों ने एसएलआर में एसएलआर में भी समझा था कि एसएलआर के अंदर जो पैसा है वो तीन रूप में रखते हैं, कैश में, गोल्ड में और गवर्नमेंट सिक्योरिटी में। ये गवर्नमेंट सिक्योरिटी होता क्या है इसके बारे में हम लोग समझते हैं। देखो स्टूडेंट्स, गवर्नमेंट सिक्योरिटी यानी गवर्नमेंट की सिक्योरिटी, गवर्नमेंट की सिक्योरिटी। मैं मेरी कोई सिक्योरिटी दूं मींस पायल सिक्योरिटी, आप अपनी कोई सिक्योरिटी दे रहे हो मींस स्टूडेंट्स सिक्योरिटी।
तो गवर्नमेंट सिक्योरिटी होता क्या है? ये सिक्योरिटी किसको कहते हैं? कागज के टुकड़े को कहते हैं। सिक्योरिटी किसको कहते हैं? एक कागज के, एक पीस ऑफ पेपर को कहते हैं, कागज के टुकड़े को कहते हैं। अब मैं ना आपको एक एग्जाम्पल दे रही हूँ, उससे आपको और ज्यादा क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे मैं खड़ी हूँ, ठीक है, मैं खड़ी हूँ यहाँ पे, my name is पायल, ठीक है। मेरे पापा ने मुझे हंड्रेड रुपीज दिए, मेरे पापा ने मुझे हंड्रेड रुपीज दिए। मैं आपको गवर्नमेंट सिक्योरिटी बता रही हूँ क्या होता है, तभी ओपन मार्केट ऑपरेशन समझ आएगा। मेरे पापा ने मुझे हंड्रेड रुपीज दिए कि जाओ आइसक्रीम खरीद के ले आओ, घर पे खाएंगे, आइसक्रीम ले आओ आप। अब ये सौ रुपए लेके मैं मार्केट जा रही थी, मैं मार्केट जा रही हूँ जा रही हूँ जा रही हूँ, रास्ते में मुझे अमित शाह मिल गए। कौन मिल गए? अमित शाह मिल गए। अमित शाह बोले कहाँ जा रहे हो? मैंने कहा सौ रुपए है मेरे पास, मैं तो आइसक्रीम लेने जा रही हूँ। बोले क्या करोगे आइसक्रीम खा के, ऐसा करो तुम ये पैसा हमें दे दो, हमें जरूरत है पैसे की, हमको उधार चाहिए आपसे। मैंने कहा ले लो, पर मुझे क्या मिलेगा? वो बोले कि हम ना आपको इंटरेस्ट देंगे, हम आपको ब्याज देंगे इसके बदले। क्या देंगे? हम आपको ब्याज देंगे, हम आपको इंटरेस्ट देंगे इसके बदले। मैंने कहा अच्छा कितना? वो बोले जितना भी, जितना भी, कितना? Eight percent, seven percent, six percent, यानी एक फिक्स परसेंटेज इंटरेस्ट मिलेगा अपने को अगर हम ये रुपया जो है सरकार को उधार दे दें। अब मैं बोली अमित शाह जी मुझे ना आप पे यकीन नहीं है, आप मुझे सिक्योरिटी दो, मुझे आप पे यकीन नहीं है। अमित शाह बोले लिख के दे दूं? मैंने कहा हाँ लिख के दे दो, ये सही रहेगा। अब अमित शाह जी ने क्या किया, यहाँ पे भारत सरकार की स्टैंप लगाई और यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन लिख दी कि पायल से हमने सौ रुपए लिए हैं और इस डेट को लिए हैं, इस डेट को वापस कर देंगे, इतना रेट ऑफ इंटरेस्ट हम लोग इस पे लगाएंगे। ये कागज कहाँ चला गया? ये कागज इन्होंने ये लिख के सारी बातें इन्होंने किसको दे दी? ये सारी बातें लिख के इन्होंने मुझे दे दी, ठीक है। ये सारी बातें लिख के इन्होंने किसको दे दी? ये सारा कागज जो है लिख के इन्होंने मुझे दे दिया कि ये कागज आप रखो और ये सौ रुपए जो है, ये सौ रुपए आप हमें दे दीजिए। ये सौ रुपए मैंने किसको दे दिए? ये सौ रुपए मैंने अमित शाह को दे दिए, ठीक है। किसको दे दिए? ये सौ रुपए मैंने अमित शाह को दे दिए। अब मैं घर पे गई, पापा पूछे मैंने तुझे आइसक्रीम लेने भेजा था, आइसक्रीम कहाँ है? मैंने कहा पापा वो तो मैंने ना अमित शाह को पैसे दे दिए। बोले चल झूठी, बीच में कुछ खा गई होगी तो कुछ गलत सलत। मैंने कहा नहीं नहीं, मैंने सौ रुपए सच में अमित शाह को ही दिए, सरकार को ही उधार दिए। बोले प्रूफ दिखा। मैंने एक मिनट में वो सिक्योरिटी निकाली और ये मेरे पापा को दिखा दी कि देखो पापा मेरे पास सिक्योरिटी है, यानी मेरे पास प्रूफ है कि मैंने सरकार को सौ रुपए दिए हैं।
तो जिस कागज के टुकड़े पे ये सारी टर्म्स एंड कंडीशंस लिखी होती है, जिस पीस ऑफ पेपर पे ये सारी बातें लिखी होती है कि कितना रुपया दिया है, किस दिन रुपया दिया है, किस दिन रुपया वापस आ जाएगा, इसको हम क्या कहते हैं? इसी को ही हम कहते हैं स्टूडेंट्स गवर्नमेंट सिक्योरिटी। किसने लिख के दी? गवर्नमेंट ने लिख के दी। नाम क्या दे दिया? Government security. मैं लिख के देती तो मैं क्या दे देती? पायल सिक्योरिटी, किसी कंपनी की सिक्योरिटी। ठीक है, तो security is a piece of paper जिसके ऊपर सारी टर्म्स एंड कंडीशंस लिखी हुई है। तो अब इसी तरीके से आरबीआई से भी जब सरकार ने, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने आरबीआई से जब उधार मांगा तो आरबीआई ने भी क्या कहा, हमें कुछ सिक्योरिटी दे दो, हमें कुछ सिक्योरिटी दे दो। तो ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उनको भी कुछ कागज लिख के दे दिए। फिर इस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने मान लीजिए ये पैसा आरबीआई को छोड़ो, एसबीआई से मांग लिए। एसबीआई को बोला भारत सरकार ने कि भाई हमें तुमसे भी उधार चाहिएगा। एसबीआई क्या बोली, हमें भी ये सिक्योरिटी छाप के दे दो, हम भी आपको मनी दे देंगे, मनी ले लो कोई दिक्कत नहीं है, पर हमको ना सिक्योरिटी दे दो। तो इनको भी सिक्योरिटी दे दी। यानी ये जो सिक्योरिटी है, ये जो सरकारी प्रतिभूति गवर्नमेंट सिक्योरिटी है, ये सिक्योरिटी बैंक्स में भी होती है, ये सिक्योरिटी आरबीआई में भी होती है। कोई भी वो इंसान जो सरकार को उधार दे रहा है उसको हम गवर्नमेंट सिक्योरिटी कहते हैं। कोई भी वो इंसान जो सरकार को उधार दे रहा है उसके पास ये पीस ऑफ पेपर मिलेंगे, उसके पास ये गवर्नमेंट सिक्योरिटी मिलेगी। क्लियर हो गया what is government security? ठीक है, तो अब हमें आज का पहला टर्मिनोलॉजी समझना है जिसका मतलब है ओपन मार्केट ऑपरेशन। क्या कहते हैं? Open market operation. किस तरीके से इस टूल को यूज करके आरबीआई महंगाई को कंट्रोल करता है। ओपन मार्केट ऑपरेशन मींस मुक्त बाजार की प्रक्रिया, मुक्त बाजार की प्रक्रिया, ओपन मार्केट ऑपरेशन। क्या होता है ओएमओ, इसको समझते हैं। देखिए होता क्या है ओएमओ के अंदर, एक तरफ है आरबीआई और एक तरफ कोई भी बैंक मैं ले सकती हूँ। मान लीजिए मैंने ले लिया एसबीआई, मैंने क्या ले लिया? एसबीआई। कोई भी बैंक ले सकते हैं हम, मैंने मेरा फेवरेट बैंक एसबीआई ले लिया। अब आरबीआई को ऐसा लग रहा है कि ये जो एसबीआई है ये तो बड़ी महंगाई फैला रहा है, ये जो एसबीआई है ये तो बहुत सारे लोन दे देता है मार्केट में और इसकी वजह से महंगाई बहुत बढ़ गई, क्यों ना मैं इसका पैसा मंगवा लूं, क्यों ना इसके पास जो मनी है वो मैं मेरे पास मंगवा लूं। ठीक है, तो जितनी भी मनी थी एसबीआई में उसका एक बड़ा हिस्सा आरबीआई ने अपने पास मंगवा लिया और बदले में उसको क्या दे दिया, बदले में उसको दे दी गवर्नमेंट सिक्योरिटी। उसको क्या दे दी, उसको दे दी गवर्नमेंट सिक्योरिटी और उसका पैसा अपने पास मंगवा लिया। यानी अपनी गवर्नमेंट सिक्योरिटी उसने एसबीआई को बेच दी, ठीक है, और उसका पैसा अपने पास मंगवा लिया। अब एसबीआई जो है पैसा ही नहीं है, लोन नहीं देगा, लोन नहीं देगा तो आप लोगों के पास पैसा नहीं होगा, हमारे पास पैसा नहीं होगा, पैसा नहीं होगा तो हम लोग डिमांड नहीं कर पाएंगे और डिमांड नहीं कर पाएंगे तो क्या होगा, इन्फ्लेशन अपने आप कंट्रोल हो जाएगा। तो इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए आरबीआई क्या करता है, आरबीआई गवर्नमेंट सिक्योरिटी को बेच देता है।
अब इसके ऑपोजिट हम लोग बात करते हैं, इसकी ऑपोजिट हम लोग बात करते हैं कि अगर हमें महंगाई बढ़ानी हो, हमें क्या करना है, हमें महंगाई बढ़ानी है, हमें महंगाई इंक्रीज करनी है, हमें डिमांड इंक्रीज करनी है, तो क्या होगा? तो होगा ये, एक तरफ है एस बी आई, एक तरफ है आर बी आई, या हम वहीं पे ही इनकी लोकेशन रखते हैं ताकि आप लोग कंफ्यूज ना हो, ठीक है। एक तरफ है आर बी आई और एक तरफ है एस बी आई, ठीक है। तो अब होता क्या है, आर बी आई ने एस बी आई को कहा कि भाई देख ऐसा है, हमें ना अब डिमांड बढ़ानी है, मार्केट में डिमांड बढ़ानी है, बहुत कम है, हमें ये डिमांड बढ़ानी है, तो क्या करें ऐसा? एस बी आई ने पूछा सर क्या करें, आपको डिमांड बढ़ानी है, क्या करें? आर बी आई ने एस बी आई को कहा लोन बांट तो मार्केट में, सस्ते सस्ते लोन निकाल दे, दुनिया लोन लेने आएगी, डिमांड करेगी, इन्फ्लेशन ज्यादा होगा, ग्रोथ रेट बढ़ेगा। एस बी आई ने कहा सर मेरे पास तो पैसा नहीं है। आर बी आई ने क्या कहा कि लो फिर क्या दिक्कत है, मेरा पैसा तुम ले लो, मैं तुमको मनी देता हूं, ऐसा करो तुम अपनी गवर्नमेंट सिक्योरिटी मुझे दे दो, मैं तुम्हारी गवर्नमेंट सिक्योरिटी खरीद लूंगा, मैं तुम्हारी गवर्नमेंट सिक्योरिटी खरीद लूंगा और ये पैसा जो है वो आप ले लो। यानी इस केस में अब क्या होगा, गवर्नमेंट सिक्योरिटी आर बी आई ने खरीद ली और पैसा दे दिया BANK को। जैसे ही BANK को पैसा दे दिया वो लोन ज्यादा देगा, लोन ज्यादा देगा तो डिमांड ज्यादा होगी, डिमांड ज्यादा होगी तो इन्फ्लेशन ज्यादा होगा। तो इन्फ्लेशन को अगर बढ़ाना है, इन्फ्लेशन को अगर रेज करना है, इन्फ्लेशन को अगर इंक्रीज करना है, तो आर बी आई क्या करेगा, आर बी आई गवर्नमेंट सिक्योरिटी को परचेज कर लेगा, आर बी आई गवर्नमेंट security को परचेज कर लेगा। और अगर इन्फ्लेशन को कम करना है, इन्फ्लेशन को कम करना है तो आर बी आई गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को बेच देगा, आर बी आई गवर्नमेंट security को बेच देगा। क्लियर हुई बात? और इसी खरीद बेच की प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, ओपन मार्केट ऑपरेशन। तो आपसे अगर कोई पूछ ले what is open market operation, आप क्या कहेंगे, selling and purchasing, selling and purchasing of government security, selling and purchasing of government security by R B I, by R B I. यहाँ पे अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, यहाँ पे अगर कोई BANK का नाम या कुछ भी कमर्शियल BANK ऐसा कुछ लिखा हुआ है तो उसको ओपन मार्केट ऑपरेशन नहीं कहेंगे। ओपन मार्केट ऑपरेशन किसको कहेंगे, जब आर बी आई गवर्नमेंट सिक्योरिटीज की सेलिंग या परचेजिंग करता है उसको हम ओपन मार्केट ऑपरेशन कहते हैं, ठीक है, उसको ही हम ओपन मार्केट ऑपरेशन कहते हैं। तो ये था ओपन मार्केट ऑपरेशन, जहां पे आर बी आई गवर्नमेंट security को सेल या परचेज करके इन्फ्लेशन को कंट्रोल करता है, ठीक है। तो क्या होता है एक बार स्लाइड्स में देख लेते हैं।
देखिए, selling and purchasing of government securities by R B I. Inflation को कंट्रोल करने के लिए आरबीआई अपनी गवर्नमेंट सिक्योरिटी सेल कर देगा और उनसे पैसा मंगवा लेगा, और डिफ्लेशन से लड़ने के लिए आरबीआई गवर्नमेंट सिक्योरिटी को परचेज कर लेगा। ठीक है, ऑपरेशन ट्विस्ट इसी का ही एग्जाम्पल है। हम लोग नहीं पढ़ेंगे ऑपरेशन ट्विस्ट अभी के लिए, बाद में कभी स्पेशल स्कीम बनाऊंगी मैं, इसकी पूरी वीडियो अलग से बनाऊंगी ऑपरेशन ट्विस्ट की। मार्केट स्टेबलाइजेशन स्कीम भी इससे जुड़ी हुई है। इसमें क्या होता है, आरबीआई कुछ स्पेशल टाइप की गवर्नमेंट सिक्योरिटीज जो है वो प्रिंट करता है। आरबीआई कुछ स्पेशल टाइप की गवर्नमेंट सिक्योरिटी को एक्सेस लिक्विडिटी एब्जॉर्ब करने के लिए, मार्केट से एक्सेस लिक्विडिटी एब्जॉर्ब करने के लिए यूज करता है। आरबीआई गवर्नमेंट सिक्योरिटी को सेल करता है, उसको हम मार्केट स्टेबलाइजेशन स्कीम कहते हैं। अभी इस पे ध्यान मत दो, मैं आपको ये अलग से बताऊंगी। इसमें और भी बहुत सारी होती है, standing deposit facility, market stabilisation scheme, monetisation scheme, ये सब स्कीम्स जो है ना हम बाद में करेंगे तसल्ली से, बिल्कुल मत घबराओ। अभी आपको सिर्फ ये समझना है कि ओपन मार्केट ऑपरेशन क्या होता है। इतनी चीजें अपने को कवर हो गई। अब हम अगले टूल की तरफ बढ़ते हैं जिसका नाम है Repo Rate, जिसका नाम है Repo Rate. अब देखो यहाँ पे हम लोगों को क्या देखना पड़ेगा कि हम कौन से टूल पे पहुंच गए स्टूडेंट्स। हम लोगों ने इसमें क्या कर लिया, हम लोगों ने इसमें सी आर आर और एस एल आर कर लिया था, हम लोगों ने इसको कर लिया। अब हम लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी पे हैं, ठीक है, लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी पे है। क्या होता है इसको जानते हैं। देखो जो आपका लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी है, लिक्विडिटी किसको कह रहे हैं, कैश को कह रहे हैं कि कैश को कैसे हम एडजस्ट करें। लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी, कैश को कैसे हम लोग एडजस्ट करें, उसको हम एल ए एफ कहते हैं। ठीक है, लिक्विडिटी यानी कैश को कैसे एडजस्ट करें, लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी। इसके अंदर पहला तरीका है Repo ऑपरेशन। क्या है? Repo operation. ठीक है, Repo के फिर बहुत अलग अलग तरीके होते हैं, जैसे कौन कौन से होते हैं। एक नया टूल बना दिया, long term repo operation, long term repo operation. एक बना दिया targeted long term repo operation, targeted long term repo operation. एक बना दिया special targeted long term repo operation. तो ये सब क्या है, ये सब मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुकी हूं। आप इसी प्लेलिस्ट के वीडियोस, आप इसी चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाएंगे, इकोनॉमी की प्लेलिस्ट ओपन करेंगे, वहां पे आपको मॉनेटरी पॉलिसी नाम से एक वीडियो मिलेगी, मॉनेटरी पॉलिसी नाम से एक वीडियो मिलेगी, जहां पे आपको पता लग जाएगा कि ये सब चीजें क्या है। मैं फिर से नहीं बता रही। हाँ, इंटरकनेक्शन के लिए मैं आपको Repo ऑपरेशन इस क्लास में फिर से समझा रही हूँ ताकि आपको Reverse Repo भी समझ आ, आ सके आसानी से। ठीक है, Repo ऑपरेशन, Repo का पूरा नाम होता है स्टूडेंट रीपर्चेज ऑप्शन।
रैप का मतलब रीपर्चेज ऑप्शन, ओ का मतलब ऑप्शन, रीपर्चेज ऑप्शन। क्या होता है रीपर्चेज ऑप्शन में? इसमें बैंक्स को एक ऑप्शन मिल रहा है that you can repurchase your securities. आपने जो भी गिरवी रखा है आप उसको रीपर्चेज कर सकते हो। रीपर्चेज ऑप्शन क्या होता है, कैसे काम आता है, इसको देखो। एक तरफ है एस बी आई, एक तरफ है आर बी आई, ठीक है। यहां हम लेंगे आर बी आई को। एक तरफ है आर बी आई, एक तरफ है एस बी आई। कोई भी BANK हो सकता है, मैंने लिया एस बी आई। अब आर बी आई को ऐसा लग रहा है या एस बी आई को कुछ उधार चाहिए, एस बी आई को कुछ उधार चाहिए। एस बी आई ने क्या कहा, यार हमें सौ रुपए उधार दे दो, हमको हंड्रेड रुपीज उधार दे दीजिए। आर बी आई ने कहा ले लो, ये भी क्या बड़ी बात है, आप उधार ले लो। तो उधार हमने इससे सौ रुपया ले लिया। लेकिन आर बी आई ने क्या कहा कि ये मुझे within within one year, वैसे मैक्सिमम वैसे थ्री मंथ्स का होता है ये, पर कहीं कहीं आपको किताबों में लिखा हुआ मिलेगा एक साल, विद इन थ्री मंथ्स या विद इन वन ईयर आपको ये पैसा वापस करना पड़ेगा। और इस एक महीने, इस एक साल या तीन महीने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको कुछ गिरवी मेरे पास रखना पड़ेगा, आपको कुछ कोलेट्रल मेरे पास रखना पड़ेगा। ऐसे मत समझो मैं आपको फ्री में दे दूंगा। और जब आप ये पैसा वापस करोगे तो एक सौ छह रुपए पच्चीस पैसे मुझे वापस कर देना। कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट लगा दिया, six point two five percent rate of interest लगा दिया। जिस रेट ऑफ इंटरेस्ट पे, इस छह पॉइंट टू पांच को ही Repo कहते हैं, जिस रेट ऑफ इंटरेस्ट पे आर बी आई बैंक्स को उधार देता है, जिस रेट ऑफ इंटरेस्ट पे आर बी आई बैंक्स को लेंड कर रहा है for short term by accepting some collateral, कुछ गिरवी रखकर, उसको हम Repo Rate कहते हैं। इसका रीपर्चेज ऑप्शन क्यों नाम है? क्योंकि एस बी आई को ये ऑप्शन मिल रहा है कि आपने जो भी सामान गिरवी रखा है, गवर्नमेंट सिक्योरिटी है, गोल्ड है, जो भी आपने गिरवी रखा है, you can repurchase it, आप इसको फिर से खरीद सकते हो। लोन वापस करो और अपनी गिरवी रखी हुई चीज को वापस ले जाओ। This is repo rate. इसको क्या कहते हैं हम? Repo rate. तो क्या होता है Repo Rate? जिस रेट ऑफ इंटरेस्ट पे, जिस रेट ऑफ इंटरेस्ट पे R B I, the rate interest rate at which R B I lends short term loan to its clients. जब शॉर्ट टर्म लोन जो है वो अपने क्लाइंट, क्लाइंट कौन होते हैं इसके? बैंक्स होते हैं। जब बैंक्स को शॉर्ट टर्म लोन लेता है, keeping their government security as collateral, उनसे कुछ गिरवी रखवाकर, उनकी गवर्नमेंट सिक्योरिटी अपने पास गिरवी रखवाकर, ठीक है, इसमें एक एग्रीमेंट हो जाता है कि हम आपसे अपनी गवर्नमेंट सिक्योरिटी रीपर्चेज कर लेंगे, ठीक है, हम आपसे गवर्नमेंट सिक्योरिटी रीपर्चेज कर लेंगे, इसको कहते हैं Repo Rate. I hope आपको Repo Rate क्या होता है वो समझ आ गया। अब अगली टर्म क्या है? Reverse repo rate. अब हालात बदल गए, जज्बात बदल गए। कैसे? अब क्या बात बारी आ गई, अब दिन बुरे हो गए मान लीजिए आर बी आई के। अब एक तरफ है आर बी आई, फिर से एक तरफ है एस बी आई।
आर बी आई ने एस बी आई को कहा यार सौ रुपए उधार दे दे। पहले किसको चाहिए थे? पहले चाहिए थे बैंक्स को, अब किसको चाहिए है? आर बी आई को पैसा चाहिए है, ठीक है। और इसको ये कहा कि मैं तुझे, अब एस बी आई को अपनी बेइज्जती याद है, इंसल्ट याद है कि तुमने हमें क्या कहा था कि शॉर्ट टर्म में वापस कर दे, तो तुम भी हमें शॉर्ट टर्म में ये पैसा वापस कर देना, तुम भी तीन महीने के अंदर अंदर या मैक्सिमम एक साल के अंदर अंदर वापस कर देना ये पैसा। और आपने हमसे कुछ गिरवी रखवाया था, आपको भी कुछ ना कुछ गिरवी, कुछ ना कुछ कोलेट्रल रखना पड़ेगा, फ्री में हम भी आपको लोन नहीं देंगे। पर हाँ, आप हमसे बड़े हैं, हमारे रिस्पेक्टेड हैं, तो आप जब पैसा वापस करो तो एक सौ पाँच रुपए पिचहत्तर पैसे वापस कर देना, यानी five point seven five percent rate of interest लगा दिया। तो जिस रेट ऑफ इंटरेस्ट पर आर बी आई बैंक्स से उधार लेता है, आर बी आई बैंक्स से उधार लेता है शॉर्ट टर्म के लिए, कुछ गिरवी रखकर, कुछ कोलेट्रल रखकर, उसको Reverse Repo Rate कहते हैं, उसको Reverse Repo Rate कहते हैं। तो अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आएगा, मैडम आर बी आई को लोन की क्या जरूरत है, आर बी आई को उधार की क्या जरूरत है, उसके इतने बुरे दिन कैसे आ सकते हैं कि वो बैंक से उधार मांग रहा है? आर बी आई को उधार की जरूरत है नहीं, फिर उसने क्यों मांगा ये समझो। एक एग्जाम्पल से हम समझते हैं। यहाँ पे एक पापा है, कौन है? पापा है, ठीक है, ऐसे बड़ा सा चश्मा मैंने लगा दिया उनके, और इस तरीके से ये पापा है। यहाँ पे उसका बिल्कुल नशेड़ी सा लड़का है, बिल्कुल फ्रॉड है, बिल्कुल गंदा, ड्रग्स व्रग्स लेता रहता है, हर रात चार पांच बॉटल पी के सोता है। अब पापा बहुत शरीफ हैं, पापा नहीं चाहते कि मेरा बेटा रोज शराब पिए, ठीक है, मेरा बेटा रोज शराब पिए। तो बेटे की जो बॉटल्स हैं, बेटे ने चार बॉटल लाके घर में रख दी, चार बॉटल लाके बेटे ने घर में रख दी। अब पापा नहीं चाहते कि वो शराब पिए, तो पापा ने उसको क्या कहा कि भाई तू ना इनमें से दो बोतल मुझे दे दे, तू इनमें से दो बोतल मुझे दे दे, आज मैं पीऊंगा, दो बोतल मुझे दे दे, आज मैं पीऊंगा। क्या पापा को शराब पीनी थी? नहीं पीनी थी। पर उसके पापा नहीं चाहते कि मेरा बेटा शराब पिए, तो उसकी बॉटल्स जो है वो अपने पास मंगवा ली ताकि वो शराब पी ही ना सके, वो शराब पी ही ना सके। इसी तरीके से आर बी आई को पैसा नहीं चाहिए, पर आर बी आई ये चाहता है कि एस बी आई मार्केट में लोन ना दे। जो भी इसके पास एक्सेस मनी पड़ा है, जो भी इसके पास एक्सेस मनी पड़ा है, वो सारा एक्सेस मनी इसने अपने पास मंगवा लिया। अब एस बी आई फ्री में तो देगा नहीं, एस बी आई क्या कहेगा कि देखो सामने अंबानी खड़ा है, मैं तो उसको लोन दूंगा, मैं आपको क्यों दूं? आर बी आई ने कहा तुझे ब्याज चाहिए ना, ब्याज मैं दूंगा, तुझे इंटरेस्ट चाहिए ना, इंटरेस्ट मैं दूंगा, लेकिन तू ये पैसा मुझे दे दे, मार्केट में मत दे, मार्केट में देगा तो महंगाई होगी, तो मुझे ये पैसा दे दे।
तो जिस रेट ऑफ इंटरेस्ट पे आरबीआई बैंक्स की एक्सेस मनी को अपने पास ले लेता है शॉर्ट टर्म के लिए, कुछ गिरवी रखकर, उसको ही Reverse Repo कहते हैं। ये बस समझाने के लिए मैंने यहाँ शब्द यूज किया उधार। उधार नहीं मांगता है वो, क्या कहता है, आपके पास जो एक्सेस मनी है वो मुझे दे दो, मार्केट में मत दो, नहीं तो महंगाई हो जाएगी। तो जिस रेट ऑफ इंटरेस्ट पे आरबीआई बैंक्स से उसकी एक्सेस मनी एब्जॉर्ब करता है for short term by giving some collateral, उसको हम Reverse Repo कहते हैं। एक बार देख लेते हैं। It is the interest rate that client earn. Client कौन? एस बी आई। वो उसको मिलेगा इंटरेस्ट रेट जब वो अपना सरप्लस फंड पार्क कर देता है। कहां पे? आरबीआई के पास उसका सरप्लस फंड पार्क कर देता है। ठीक है, किस चीज के लिए? शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए, इंटरेस्ट को कमाने के लिए। ये बिल्कुल Repo के जैसा मैकेनिज्म है, ठीक है। लेकिन जो Reverse Repo है वो हमेशा Repo से कम होगा, हमेशा Repo में कुछ माइनस करना पड़ेगा आपको, तब जाके Reverse Repo निकलेगा हमेशा। ठीक है, हमेशा ऐसा होता है कि जो Reverse Repo है वो Repo से कम होगा। लगभग अभी चल रहा है सिक्सटी फाइव बेसिस पॉइंट कम कर दो। एक बेसिस पॉइंट सिस्टम क्या होता है, इसमें भी बहुत सारे बच्चों को दिक्कत होती है। एक परसेंट का मतलब होता है hundred basis point, hundred basis point होता है एक परसेंट का मतलब। ठीक है, तो अगर किसी ने यूं कह दिया कि सिक्सटी फाइव बेसिस पॉइंट, इसका मतलब पॉइंट सिक्स फाइव परसेंट, ठीक है, पॉइंट सिक्स फाइव परसेंट। ठीक है, तो जितना भी रे, Repo है, अभी कितना चल रहा है repo, six point two five percent, इसमें से minus point six five percent कर दोगे आपको Reverse Repo मिल जाएगा। अभी के लिए ये चल रहा है, कम ज्यादा होते रहते हैं। अब हमें यही समझना है ये कम कब होगा, ये ज्यादा कब होगा। ठीक है, अब देखते हैं कि महंगाई को कैसे कंट्रोल करते हैं इन दोनों टूल्स को यूज करके। सबसे पहले समझते हैं कि Repo का यूज कैसे करते हैं महंगाई को कंट्रोल करने के लिए। जानना इस बात को, Repo क्या था? रेट ऑफ इंटरेस्ट जिसपे आरबीआई बैंक्स को उधार दे रहा है। मान लीजिए आरबीआई ने BANK को कहा कि आपको छह परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट पे मैं उधार देता हूं, तो BANK क्या करेगा, अपने कस्टमर को क्या कहेगा कि भाई आठ परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट पे तुमको मैं लोन दूंगा, क्योंकि कुछ तो मार्जिन अपना भी रखेगा ना BANK. उसको आरबीआई से मिला छह परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट पे उधार और BANK ने कस्टमर को दे दिया आठ percent rate of rate of interest पे उधार। अब मान लीजिए आरबीआई ने Repo को इंक्रीज कर दिया, आरबीआई ने कहा कि मैं आपको आठ परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट पे उधार दूंगा, तो बैंक्स ने अपने कस्टमर को क्या कहा कि आपको बारह परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट पे हम उधार देंगे, आपको बारह परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट पे हम लोग उधार देंगे। ठीक है, अब तुम एक बात बताओ, लोग आठ परसेंट पे ज्यादा लोन लेने जाएंगे या बारह परसेंट पे? आप कहोगे मैडम आठ परसेंट पे ज्यादा लोन लेने जाएंगे, बारह तो महंगा हो गया, लोग कम लोन लाएंगे, कम लोन लाएंगे, लोन कम लाएंगे तो डिमांड कम करेंगे, डिमांड कम हुई तो inflation कम हुई, डिमांड कम हुई तो inflation कम हो गई। यानी कि जब Repo Rate को बढ़ा दिया जाता है, जैसे अभी बढ़ाया पिछले हफ्ते, जब Repo Rate को बढ़ा दिया जाता है तो मार्केट से इन्फ्लेशन कम हो जाती है, क्योंकि डिमांड कम हो जाती है, लोन के जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो महंगे हो जाते हैं। तो to control inflation R B I will increase repo rate. To control inflation monetary policy committee will increase repo rate. ठीक है, रेपोज को बढ़ा दिया जाता है इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए, और जैसे जैसे Repo जो है वो कम ज्यादा होगा वैसे वैसे Reverse Repo भी कम ज्यादा होगा। रिवर्स भी क्या हो जाएगा, क्योंकि रिवर्स तो क्या है, repo minus point six five होता है, repo minus point six five. जैसे जैसे Repo कम ज्यादा होगा वैसे वैसे Reverse Repo भी कम ज्यादा होगा। तो आपको याद क्या रखना है, to control inflation R B I will, ये देखो repo rate is our policy rate, इसको पॉलिसी रेट भी कहते हैं, और इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए M P C monetary policy committee will increase repo rate. ठीक है, Repo को बढ़ा दिया जाएगा। समझ गए किस तरीके से इनसे महंगाई कम या ज्यादा होती है। ठीक, अब अगला है standing deposit facility. Standing deposit facility, standing deposit facility और Reverse Repo में क्या डिफरेंस है वो जानिए। नया शब्द आया स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी, यहां है Reverse Repo और यहां है standing deposit facility. Reverse repo में क्या होता है, आरबीआई बैंक्स का एक्सेस मनी अपने पास मंगवा लेता है, जो भी इनके पास एक्सेस मनी होता है वो अपने पास मंगवा लेता है, बदले में इनको इंटरेस्ट दे देता है। ठीक है, बदले में इनको इंटरेस्ट दे देता है और कुछ ना कुछ कोलेट्रल जो है वो यहाँ पे गिरवी रखवा देता है। ठीक है, लेकिन स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी में क्या होता है, जो आरबीआई है वो बैंक्स का एक्सेस मनी अपने पास मंगवाता है, बिल्कुल सेम चल रहा है अब तक तो, लेकिन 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 यहां पे आरबीआई कुछ कोलेट्रल नहीं रखता। इस ऑपरेशन में आरबीआई कुछ कोलेट्रल नहीं रखता, बस उसको इंटरेस्ट दे देता है। ठीक है, यहाँ पे आरबीआई कुछ ना कुछ गिरवी भी रखता है बैंक के पास, लेकिन स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी में क्या होता है कि बैंक अपना एक्सेस अमाउंट आरबीआई के पास पार्क कर सकता है विदाउट एनी कोलेट्रल, कोलेट्रल का यूज नहीं होता है, इसको कहते हैं स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी। ठीक है, Reverse Repo में क्या होता है, इसमें कोलेट्रल यूज होता है, ठीक है, लेकिन स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी में कोई भी कोलेट्रल यूज नहीं होता है। ये होता है स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी ऑपरेशन। ये long term repo operation, special long term repo operation, ये सब चीज हम लोग कर चुके हैं, वो आपको पुरानी वीडियो देखनी पड़ेगी उसको करने के लिए। अब मैं आपको समझा रही हूँ what is bank rate. Bank rate क्या होता है, Bank rate को पेनल्टी रेट भी कहते हैं। क्या कहते हैं? पेनल्टी रेट भी कहते हैं। Bank rate कह दो, पेनल्टी रेट कह दो, बात एक ही है। Bank rate या पेनल्टी रेट क्या होता है स्टूडेंट, इसको समझिए। देखो, एक तरफ है एसबीआई या एक तरफ है आरबीआई, एक तरफ है एसबीआई। ये बिल्कुल Repo जैसा ही है पर कुछ डिफरेंस है।
अब एस बी आई फिर से कह रहा है आर बी आई को कि सर हमको ना उधार चाहिए, हमको सौ रुपए उधार दे दो, हमको सौ रुपया लैंड कर दो, हमको सौ रुपया उधार दे दो, लेकिन अब ये पैसा मैं आपको लॉन्ग टर्म के बाद दूंगा, मैं आपको तीन साल के बाद दूंगा, लॉन्ग टर्म के लिए पैसा चाहिए और मेरे पास कुछ भी नहीं है कोलेट्रल रखने के लिए, मेरे पास कोलेट्रल रखने के लिए कुछ भी नहीं है। तो आर बी आई क्या कहेगा, कोई बात नहीं, आप हमारे क्लाइंट हो, आप लोन तो ले लो, लेकिन आपको जब वापस देना पड़ेगा ना तो एक सौ सात परसेंट रुपया देना पड़ेगा। कितना? एक सौ सात परसेंट रुपया देना पड़ेगा। Seven percent rate of interest लगा दिया, हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट लगा दिया, Repo से बहुत ज्यादा हाई। Repo में क्या था, Repo में शॉर्ट टर्म के लिए था और कोलेट्रल यूज होता था, लेकिन Bank rate में लॉन्ग टर्म के लिए होता है और कोलेट्रल यूज नहीं होता। ठीक है, ये होता है Bank rate या पेनल्टी रेट जिसको कहते हैं। क्लियर? तो Bank rate क्या होता है वो भी हमने जाना। ये वो रेट ऑफ इंटरेस्ट है जिस पर आर बी आई अपने क्लाइंट्स को उधार देता है for long term without any collateral, without any collateral, इसको कहते हैं क्या? Bank rate. तो I hope आपको ये समझ आ गया। ठीक है, rate of interest at which R B I lends money to banks without any collateral for long term, for long term. ठीक है, ये हमेशा Repo से ज्यादा होगा क्योंकि इसमें फैसिलिटी ज्यादा मिल रही है आपको, लंबे समय के लिए पैसा मिल गया और गिरवी भी नहीं रखना। इसको पेनल्टी रेट भी कहते हैं। आज के टाइम में इसको इन्फ्लेशन कंट्रोल करने के लिए यूज नहीं किया जाता, पेनल्टी लगाने के लिए यूज किया जाता है। क्या मतलब हुआ पेनल्टी लगाने के लिए यूज किया जाता है? मान लीजिए आर बी आई ने BANK को कहा था कि आपको सी आर आर मेरे पास फोर परसेंट रखना पड़ेगा, किसी BANK ने नहीं रखा, तो अब उसके ऊपर फाइन लगेगा। कितना फाइन? Bank rate जितना चल रहा है उसमें प्लस टू परसेंट जोड़ दो। मान लो अगर Bank rate सेवन परसेंट चल रहा है तो उसमें प्लस टू परसेंट जोड़ दिया, कितना हो गया? Nine percent. तो अब क्या कहेगा आर बी आई BANK को कि अब तुझे सी आर आर चार परसेंट नहीं देना, तुझे नौ परसेंट देना, तेरे ऊपर पेनल्टी लगी है। तो पेनल्टी कैसे लगती है? Bank rate में दो परसेंट जोड़ देते हैं। ठीक है, जितना Bank rate होगा कम ज्यादा उसी हिसाब से पेनल्टी रेट कम ज्यादा होता रहेगा, क्योंकि पेनल्टी इसके अकॉर्डिंग लगती है, इसलिए इसका एक और नाम होता है पेनल्टी रेट। तो Bank rate क्या होता है वो हमने जाना। अभी आज की क्लास का अपना लास्ट टॉपिक है, that is marginal standing facility क्या होता है। मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी क्या होता है, ये सारे वीडियोस ना स्टूडेंट तब समझ आएगी जब आप सीरीज में देखोगे, बिल्कुल सीरीज में। इससे पहले वाली देखो, फिर एक जो पहले मॉनेटरी पॉलिसी मैंने करवाई हुई है वो वाली देखो, फिर उसके बाद ये देखोगे ना तो आपको सीरीज में समझ आएगा, बिल्कुल लिंक्ड में समझ आ जाएगा। आप समझेंगे कि मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी क्या होता है, M S F क्या होता है। देखो मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी मैं आपको बताती हूँ। यहाँ है एस बी आई, एस बी आई ने गया, एस बी आई आर बी आई के पास जाता है, सर मेरे को लोन चाहिए, मुझे लोन चाहिए, मैं मुझे ये लोन फिर एक दिन के लिए चाहिए, सिर्फ एक दिन के लिए, फॉर वन डे ओनली, और मेरे पास कुछ भी गिरवी रखने को लिए नहीं है, मेरे पास कुछ भी नहीं है गिरवी रखने के लिए, पर मुझे लोन चाहिए सर प्लीज, बहुत ज्यादा अर्जेंसी है। तो आर बी आई क्या कहेगा, कोई बात नहीं, लेकिन मुझे गिरवी तो रखना पड़ेगा, मुझे गिरवी तो रखवाना पड़ेगा। एस बी आई ने कहा सर मेरे पास है ही नहीं, मैं कहां से रखूं। आर बी आई ने कहा रुक जाओ, आपने ना एस एल आर में पैसा रख रखा है, आपने एस एल आर में अट्ठारह परसेंट पैसा रख रखा है, आप उस एस एल आर में से एक परसेंट अमाउंट मुझे गिरवी के रूप में रख दो, मुझे कोलेट्रल के रूप में रख दो, और ये पैसा मुझसे ले लो, ये पैसा मुझसे ले लो, ठीक है। जैसे ही कल आप मेरा पैसा वापस कर दोगे, ये कोलेट्रल मैं आपको वापस कर दूंगा, आप एस एल आर में जाके रख देना। तो मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी क्या होता है, ये सिर्फ एक दिन के लिए होता है और ओनली कमर्शियल बैंक्स को ही मिलेगा, सिर्फ कमर्शियल बैंक्स को ही मिलेगा ये, ठीक है। एस एल आर की सिक्योरिटीज को एज कोलेट्रल यूज करके, इसमें क्या डिफरेंस है, इसमें और Repo में क्या डिफरेंस है? एक तो ये एक दिन के लिए होता है, it is for very short term. Repo में क्या था, तीन महीने के लिए हो रहा था, वहां पे कोलेट्रल यूज होता है, यहां भी कोलेट्रल यूज होता है, पर यहां पे जो कोलेट्रल होगा, यहां पे जो गिरवी रखा जाएगा वो एस एल आर को गिरवी रखा जाएगा, ठीक है। Repo में एस एल आर का जिक्र नहीं था, Repo में एस एल आर का जिक्र नहीं था। तो ये होता है marginal standing facility. It is the interest rate at which R B I lends short-term loan to scheduled commercial bank and regional rural bank with their S L R quota. S L R को गवर्नमेंट सिक्योरिटी की तरह यूज करके। अब आप कहोगे जी एस एल आर क्या होता है, तो जिसने पिछली वीडियो देखी है उसको पता है एस एल आर क्या होता है, जिसने नहीं देखी प्लीज उसको देख लीजिए, जिसमें मैंने सी आर आर और एस एल आर समझाया हुआ है, ठीक है। तो ये था M S F. अब थोड़े से एम सी क्यू देख लेते हैं। इनमें से क्या चीज मॉनेटरी पॉलिसी में आएगी? क्या इन्फ्लेशन आएगा? बिल्कुल आएगा। क्या जी डी पी आएगा? बिल्कुल आएगा। क्या एम एस एफ रेट आएगा? अभी देखा हमने मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी। ये तीनों ही चीज जो है मॉनेटरी पॉलिसी से जुड़ी हुई है। आंसर क्या आ जाएगा? डी। मैं यहाँ पे टैक्स लिख देती तो क्या वो मॉनेटरी पॉलिसी में आता? नहीं आता। वो किस में आता? वो फिस्कल पॉलिसी में आता, वो फिस्कल पॉलिसी में आता, ठीक है। मैं यहाँ पे सब्सिडी लिख देती, क्या वो आता मॉनेटरी पॉलिसी में? नहीं आता, वो फिस्कल पॉलिसी में आता, ठीक है। तो इस तरीके से आपको डिफ्रेंशिएट करना आना चाहिए। एम सी क्यू टू क्या कह रहा है? What is mean by repo rate? Repo rate किसको कहते हैं? Rate at which R B I lends commercial bank in place of government security. R B I commercial bank को उधारी दे रहा है गवर्नमेंट सिक्योरिटी लेके, बिल्कुल सही बात है। Rate at which commercial bank lends to clients, नहीं, कमर्शियल बैंक से हम लोग जो लोन लाते हैं उसको Repo नहीं कहते, आर बी आई से बैंक जब लोन लाते हैं उसको Repo Rate कहते हैं। तो आंसर क्या आ जाएगा? Only one. Answer क्या आ जाएगा? ओनली वन, ठीक है। एम सी क्यू थ्री क्या कहता है?
An increase in repo rate, जब हम Repo Rate को इंक्रीज करते हैं तो क्या होता है? Increase the cost of borrowing and lending of the banks. Banks को जो उधार पहले सस्ता मिल रहा था वो महंगा मिलने लग जाएगा। बिल्कुल सही बात है। आरबीआई बैंक्स को पैसा दे रहा था पहले छह परसेंट पे, जैसे ही Repo इंक्रीज हुआ तो क्या कहेंगे, आठ परसेंट पे आप, मतलब इनको अब लोन महंगा मिलने लग जाएगा। Decrease the cost of lending to bank, नहीं डिक्रीज नहीं करता, इंक्रीज करता है, तो इसमें भी आंसर क्या आ जाएगा, ओनली वन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना है कि कितना इन्फ्लेशन रखना है, कितना इन्फ्लेशन रखना है। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने दो हज़ार इक्कीस से दो हज़ार छब्बीस तक कितना इन्फ्लेशन रेंज में रहने को कहा है। जिसने पिछली वीडियो देखी है, जिसने ये बार ये बार वाली वीडियो देखी है, वो इसका आंसर दे देगा। आपको कितनी महंगाई की दर रखनी है, कितना इन्फ्लेशन रेंज रखना है दो हज़ार इक्कीस से दो हज़ार छब्बीस तक मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने कितनी महंगाई की दर रखने को कहा है? क्या दो से छह परसेंट, क्या पाँच से आठ परसेंट, क्या एक से पाँच परसेंट या दो से आठ परसेंट? कमेंट सेक्शन में कमेंट करोगे। जानबूझ के मैंने इसका वीडियो में जिक्र नहीं किया ताकि देखूं कि इधर उधर आप में कितनी अवेयरनेस है। ठीक है, so thank you so much, take care, bye bye, मिलते हैं अगले टॉपिक में।